Hello guys, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम 14 नंबर के कान्हा जी के लिए cap देखेंगे। ये मुझे कमेंट आया था प्रियंका जी का, उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि 14 नंबर के कान्हा जी के लिए cap बताइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा ऑल नोटिफिकेशंस पर। तो ये देखिए cap कितनी प्यारी लग रही है, ये सुपर इजी cap है। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने इसके लिए चार चेन्स ले ली हैं। जो फर्स्ट चेन है उसमें स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे एक राउंड बनाने के लिए। इस राउंड में हमें वर्क करना है। ये देखिए ये हो गया है स्लिप स्टिच। अब दो चेन्स ले लेंगे। ये हमारा एक हाफ डबल crosia काउंट होगा। अब बीच वाले स्पेस में हम ग्यारह हाफ डबल crochet और कर लेंगे, तो हमारे टोटल बारह हाफ डबल crochet हो जाएंगे। ये देखिए थर्ड हाफ डबल crosia, इसी तरह से मुझे बारह हाफ डबल crochet कंप्लीट कर लेने हैं। तो ये देखिए मेरे कंप्लीट हो गए हैं। दो चेन्स ले ली हैं। उसके बाद मैंने ये हमारा एक हाफ डबल crosia हो गया। तो नेक्स्ट चेन में हम दो हाफ डबल crosia बनाएंगे। हर सेकंड चेन में हमें एक हाफ डबल crosia इंक्रीज़ करना है। ये हमारी सेकंड रो है, सेकंड चेन में ही हमें एक हाफ डबल crosia इंक्रीज़ करना है। जैसे अब एक में एक हाफ डबल crosia और सेकंड चेन में दो half double crochet, one two one two, ऐसे ही हमारी ये पूरी रो कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए मेरी रो कंप्लीट हो चुकी है। अब थर्ड रो में हमने दो चेन्स ले ली हैं, ये हमारा एक हाफ डबल crosia काउंट होगा। नेक्स्ट चेन में एक हाफ डबल crosia. अब ये हमारी थर्ड रो है, थर्ड चेन में दो हाफ डबल crosia बनेंगे। ये देखिए एक एक मैंने दो चेन से बना लिए थे, अब थर्ड चेन में दो बनाने हैं इकट्ठे। फिर से हम एक एक बना लेंगे, थर्ड में दो बनाएंगे। ऐसे ही हमें थर्ड चेन में दो दो बनाते जाना है। तो ये हमारी थर्ड रो थी, थर्ड चेन में इंक्रीज किया हमने, है ना। अब हमारी फोर्थ रो है, दो चेन्स ले ली मैंने, ये हमारा एक हाफ डबल crosia काउंट होगा। Second half double crochet second chain में, third half double crochet third chain में। अब ये हमारी फोर्थ रो है, तो फोर्थ रो में हमें दो बना लेने हैं। ये देखिए ऐसे। अब ये देखिए ऐसे करके हमें फोर्थ रो फोर्थ चेन में इंक्रीज़ करना है। फिर से मैं तीन बना के फोर्थ में इंक्रीज़ करूँगी। ऐसे ही हमें पाँच छः सात आठ नौ दस, दस तक हमें रोज़ ये बना लेनी है। ये मैं कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देखिए दस में हमने क्या किया, ऐसे ही करना था। पाँच में, पाँचवें में इंक्रीज़, सिक्स्थ में, सिक्स्थ में इंक्रीज़, ऐसे करके टेंथ रो में टेंथ में इंक्रीज़, ऐसे करके मैंने दस रोज़ बना ली हैं। उसके बाद मैं तीन चेन्स ले लूँगी।
नेक्स्ट चेन में डबल crosia बना लूँगी, फिर नेक्स्ट चेन में डबल crosia. अब हमें कुछ भी इंक्रीज डिक्रीज कुछ नहीं करना है, हर चेन में एक एक डबल crosia बना लेना है। हर चेन में एक एक डबल crosia. इसी तरह से मुझे पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है और इसी तरह मुझे पांच रोज़ और बना लेनी है। मतलब टोटल पाँच, पहले हमने दस बनाई है, अब हम पांच डबल crochet की रोज़ बनाएंगे। ये देखिए मेरी रोज़ कंप्लीट हो चुकी हैं। तो इस स्टेज पर आपको क्या करना है, अपने कान्हा जी को ये पहना कर देखनी है cap. अगर ये बीच में उनको थोड़ी टाइट आ रही है, अगर ये cap उनको थोड़ी टाइट है तो बीच में जो हमने दस रोज़ बनाई है ना, सर्कल बनाया जब स्टार्ट किया था, तो ये जो सर्कल बनाया है इसमें आप अगर टाइट है तो एक दो रोज़ इंक्रीज़ कर लीजिए, अगर लूज़ है तो एक दो रोज़ कम कर लीजिए, क्योंकि कईयों का हाथ का फ़र्क होता है, कहीं टाइट crochet बनाते हैं, कहीं लूज़ crochet बनाते हैं, तो ये अपनी तरह से हमें अपने कान्हा जी के लिए कस्टमाइज़ कर लेना है। उसके बाद जो मैंने फाइव रोज़ बनाई है डबल crochet वाली, अगर आपको लेंथ छोटी लग रही है उनको पहनाने के बाद तो आप एक दो रोज़ और बना सकते हैं, अगर बड़ी लग रही है तो एक दो रोज़ कम कर सकते हैं। वैसे मुझे लग रहा है कि ये सही आएगा आपको, आपके कान्हा जी को, तो अगर सही आएगा तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा वीडियो को। तो आगे हम डिज़ाइन देख लेते हैं। तो इसमें मैंने पर्पल कलर ऐड कर लिया है। वूल मैंने दोनों ही फ़र वाली ली हैं, वाइट और पर्पल दोनों फ़र वाली हैं। crochet हुक भी मेरा बारह नंबर का है, मैं पहले भी बताती हूँ। Laddu gopal जी की सारी ड्रेसेस मैं बारह नंबर से ही बनाती हूँ। तो मैंने ये क्या किया है, पांच चेन्स बनाई ना मैंने धागा ऐड करके, तो तीन चेन्स छोड़ के फोर्थ में मैंने ज्वाइन कर दिया। फिर से पांच चेन्स बनाई हैं, तीन चेन्स छोड़ के फोर्थ में सिंगल crochet से ज्वाइन कर दिया। इसी तरह से ये पूरी लूपी रो हम बना लेंगे, लूप्स बनाने हैं हमें इसमें। ये देखिए मेरी लूपी रो कंप्लीट हो चुकी है। अब हम लूप में चले जाएंगे स्लिप स्टिच की हेल्प से। स्लिप स्टिच से हम लूप में एंटर हो जाएंगे। ये देखिए मैं आ गई हूँ लूप में। अब हम इसमें एक सिंगल crosia बना लेंगे। इसी स्पेस में हमें एक हाफ डबल crosia बना लेना है। इसी स्पेस में एक डबल crosia, फिर से दो लूप्स दो बार लेके ना धागा हुक पे, फिर ट्रिपल crosia. अगर ये सभी आपको नहीं आते हैं तो बिगिनर्स वाले लेसन्स हैं मेरे चैनल पर, वो आप देख सकते हैं। सभी मैंने आराम से एक एक वीडियो में बताया है। अच्छा, ट्रिपल crochet के बाद मैंने डबल crosia बनाया है। अब एक हाफ डबल crosia, एक सिंगल crosia.
तो ऐसे हमें ये डिज़ाइन बना लेना है हर लूप में। तो नेक्स्ट में भी हम ऐसे ही बनाएंगे, single crochet, half double crochet, double crochet, triple crochet, double crochet, half double crochet, single crochet. तो इसी तरह से हमें ये हर लूप में बना लेना है। तो इसे मैं कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारी cap कुछ इस तरह से दिख रही है। अगर आपको ये अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ऑल नोटिफिकेशंस पर। So thank you so much. जय राधे कृष्णा।